आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार में एनडीए ने सभी सीटों पर प्रत्याशी उतार दिए हैं और एनडीए के घटक दल chirag paswan की पार्टी लोजपा रामविलास पासवान ने भी अपने सभी पांच सीटों पर प्रत्याशियों के नाम का ऐलान कर दिया है। जहां खुद chirag paswan हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे तो जमुई से चिराग के जीजा यानी कि बहनोई अरुण भारती चुनावी मैदान में है, तो वैशाली से बीना देवी, तो समस्तीपुर सुरक्षित से शांभवी चौधरी और खगड़िया से राजेश वर्मा चुनावी मैदान में हैं। और इसी को लेकर जिस तरीके से लोजपा रामविलास पासवान की पार्टी chirag paswan के नेतृत्व में चल रही है, सभी प्रत्याशियों पर जो है भरोसा करके chirag paswan ने मैदान में उतारा है। लेकिन सवाल है, क्या जिस तरीके से chirag paswan ने प्रत्याशियों को टिकट थमाया है, अगर बीना देवी को छोड़ दें और तो कोई भी प्रत्याशी बाहर के जो हैं कार्यकर्ता या पार्टी संगठन के नेता, उन पर चिराग ने विश्वास नहीं जताया है। अरुण भारती खुद chirag paswan के जीजा हैं, जो परिवार घर के सदस्य हैं, तो दूसरी तरफ खगड़िया से राजेश वर्मा जो युवा चेहरा तो हैं, लेकिन उन, उन पर भी बाहरी होने का ठप्पा लगा हुआ है। तो दूसरी तरफ अशोक चौधरी की बेटी हैं जो समस्तीपुर से शांभवी चौधरी के रूप में चुनावी मैदान में हैं। उन्होंने अचानक ही पार्टी में शामिल हो-, होने का सूचना मिला और अचानक चिराग ने उन्हें समस्तीपुर से टिकट भी थमा दिया है, जिसके कारण लोजपा रामविलास के कार्यकर्ताओं में भारी नाराजगी और गुस्सा देखी जा रही है। इसको लेकर कार्यकर्ताओं में काफ़ी चर्चाएं भी हैं, क्षेत्र में भी काफ़ी चर्चा हो रही है कि chirag paswan ने अपने संघर्ष के दिनों के मुसीबत में जब कार्यकर्ता नेता पार्टी के साथ खड़े रहे, chirag paswan ने टिकट बांटने में अपने परिवार और बाहरी लोगों पर भरोसा जताया है। आखिर जो कार्यकर्ता नेता पार्टी में संघर्ष कर रहे थे, संघर्ष के दिनों में जब chirag paswan को चाचा पशुपति पारस छोड़कर चले गए थे, तो उस जमाने में chirag paswan अकेले पड़ गए थे और चिराग को कार्यकर्ता और नेताओं ने पार्टी में बहुत ही संघर्ष करके मदद पहुंचाया था, लेकिन उनको chirag paswan ने दरकिनार कर दिया है। इसके अलावा सबसे बड़ा जो सवाल है वो मुसलमानों को लेकर है। पिछले लोकसभा चुनाव यानी कि 2019 में लोजपा ने 6 सीटों पर चुनाव लड़ी थी, जिसमें एक सीट पर खगड़िया चौधरी महबूब अली कैसर को मुसलमान के रूप में टिकट दिया गया था, लेकिन इस बार चिराग ने उनकी भी टिकट काट दी है। तो क्या chirag paswan की पार्टी में अब मुसलमानों की कोई हैसियत नहीं रह गई है? ये वही मुसलमान हैं जिसको लेकर ram vilas paswan 2005 विधानसभा चुनाव के दौरान मुस्लिम मुख्यमंत्री के मुद्दे पर किंग मेकर की भूमिका में थे और उन्होंने आखिरकार लालू यादव को सत्ता से बेदखल ही कर दिया और एक साल के अंदर यानी कि छः महीना के अंदर ही दूसरी बार बिहार विधानसभा के चुनाव हुई थी और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सत्ता में आए थे। यानी कि मुस्लिम मुख्यमंत्री के मुद्दे पर जिस तरीके से रामविलास पासवान ने सत्ता में लालू यादव को आने से रोक दिया था और साफ साफ उन 2005 विधानसभा चुनाव में जो पहली बार विधानसभा चुनाव हुई थी उसमें अप्रैल में, अप्रैल मई के विधानसभा चुनाव में अगर आप गौर करेंगे तो लोजपा यानी कि रामविलास पासवान की पार्टी को 29 विधायक जीत कर आए थे और 29 विधायक को लेकर रामविलास पासवान ने लालू यादव से साफ साफ कहा था कि अगर मुस्लिम मुख्यमंत्री बनाइएगा तो हम आपको समर्थन देंगे। और लालू यादव को यही बात नागवार गुजरी और लालू यादव ने बात मानने से इनकार कर दिया और आखिरकार दूसरी बार बिहार विधानसभा का चुनाव हुआ और लालू यादव की सत्ता हाथ से चली गई और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बिहार के सत्ता में काबिज हो गए थे। लेकिन अब जो है रामविलास पासवान इस दुनिया में नहीं है, उनके विरासत को उनके बेटे chirag paswan संभाल रहे हैं। लेकिन chirag paswan ने अपने पार्टी से मुसलमानों को पूरी तरीके से बाहर कर दिया है। पांच लोकसभा के सीट में एक भी सीट पर chirag paswan ने मुस्लिम प्रत्याशी के रूप में नहीं उतारा है। अब इससे स्पष्ट है कि जो पासवान जी कभी मुसलमानों को लेकर बिहार में दो दो बार चुनाव करवा चुके थे, अब उनके बेटे राजनीतिक विरासत को तो संभाल रहे हैं, दावा भी कर रहे हैं, लेकिन एक तरफ कार्यकर्ता नाराज हैं तो दूसरी तरफ chirag paswan से मुस्लिम वोटर कितना खुश होंगे आप खुद समझ सकते हैं। जिस तरीके से पार्टी से मुसलमानों को chirag paswan ने पूरी तरीके से बाहर कर दिया है, तो आप खुद समझ सकते हैं कि chirag paswan ने किस राजनीतिक विरासत को संभालने की कोशिश की है, कैसे संभाल रहे हैं। आखिर जिस अल्पसंख्यक को वोट लेना चाहते हैं, क्या उनको टिकट देने में उनको कोई परेशानी है, या कहें कि चिराग ने सचमुच में मुसलमानों को अपने पार्टी से बाहर करने का रास्ता दिखा दिया है। अब उनकी पार्टी में मुसलमानों की कोई पकड़ मजबूत हैसियत नहीं रह गई है। आप अपनी राय क्या रखते हैं लोकसभा चुनाव को लेकर, खास करके chirag paswan ने जो पांच लोकसभा सीट पर प्रत्याशियों को उतारा है उसके बारे में आप अपनी राय क्या रखते हैं, कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।